निगम आयुक्त देवेश कुमार ध्रुव ने शासन स्तर पर लंबित मुद्रांक शुल्क, बार लाइसेंस राशि, चुंगी क्षतिपूर्ति की राशि की मांग के लिए नगरीय प्रशासन विभाग को पत्र लिखा है तथा शासन के सक्षम प्राधिकारी से इस विषय में चर्चा कर शीघ्र आवंटन का अनुरोध भी किया है। शासन से राशि प्राप्त होते ही स्थापन मद, वेतन भत्ते, प्लेसमेंट कर्मचारियों का वेतन भुगतान किया जाएगा। bhilai निगम आयुक्त श्री ध्रुव ने निगम की वित्तीय स्थिति को सुदृढ़ करने, निगम क्षेत्र के भवनों का पुनर्मूल्यांकन कर संपत्ति का निर्धारण करते हुए शत प्रतिशत टैक्स की वसूली का निर्देश निगम के कर वसूली ठेका प्राप्त एजेंसी एसपीएस को दिए हैं। लोग समय पर संपत्ति कर का भुगतान करें, इस हेतु संपूर्ण क्षेत्र में मुनादी भी करवाई जा रही है। निगम प्रशासन ने छियालीस मोबाइल टावरों की लंबित राशि की वसूली के लिए सीलबंद करने हेतु विद्युत विभाग को पत्र प्रेषित किया। जब विद्युत विभाग द्वारा बिजली विच्छेदन की कार्रवाई पूर्ण कर लेगी और यदि लंबित राशि निगम bhilai को प्राप्त नहीं होती है, उस अवस्था में मोबाइल टावरों को सील करने का कार्य निगम bhilai प्रारंभ कर देगा।
नगर निगम bhilai के क्षेत्र में छियालीस ऐसे मोबाइल टावर हैं जिन्होंने अपना अनुज्ञा शुल्क, नवीनीकरण शुल्क और रजिस्ट्रेशन का वो जो अवधि समाप्त हो गया है उसको जमा नहीं किया है। ऐसे टावरों को चिन्हांकन करके माननीय आयुक्त महोदय ने उनके राशि प्राप्त करने के लिए, बकाया राशि को प्राप्त करने के लिए सीलबंद की कार्यवाही से पूर्व विद्युत विभाग को पत्र लिखा है कि आप यहाँ से इन छियालीस टावरों के विद्युत कनेक्शन को विच्छेदित करें ताकि हम सीलबंद की कार्रवाई कर सकें। निगम मोबाइल कंपनी के से जितने भी हैं उनसे अपील करता है कि वे अपनी जो निगम की देय राशि है उसको निर्धारित समय से पूर्व ला के निगम में जमा कर दें।